नेताजी आज आपने अपने खून से मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को पत्र लिखा है, क्या मामला है?
देखिए, मुझको संदेह की स्थिति पैदा जब हो गई, जिला प्रशासन जब न्याय दिलाने के मूड में जब आया तो जांच अधिकारी बदलकर आईजी साहब ने मऊ ज़िले के एएसपी को जांच दे दिया। अब जब जांच यहाँ की जब बदलनी शुरू हो गई, जांच में उसको निर्दोष साबित किया जा रहा है, तब मुझको लगा है कि अब जो है ज़िले के प्रशासन पर आईजी और उच्च अधिकारियों का जो दबाव लगातार बना हुआ है, जिससे मुझको लग रहा है कि न्याय नहीं मिलेगा तो मरता तो क्या नहीं करता। मैं श्रेया तिवारी के इंसाफ के लिए माननीय योगी आदित्यनाथ महाराज जी को अपने खून के कतरे से, लहू के कतरे से मैं एक एक शब्द जो लिख रहा हूँ और लिखकर मैं महाराज जी को यहाँ से पोस्ट ऑफिस के माध्यम से उनको पोस्ट भी करूँगा कि महाराज जी एकमात्र आप जो है उस गरीब बेटी के आप सहारा हैं, उस परिवार पीड़ित के सहारा हैं, क्योंकि आपने कहा था कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, महिला सशक्तिकरण पे आपकी पहली नज़र रहती है। और साथ ही साथ प्रदेश में जो प्रबंधक प्राइवेट स्कूल चला रहे हैं, औने पौने दाम पर बच्चों से धन उगाही कर रहे हैं, इनके खिलाफ भी मैं जरूर चाहूँगा कि शिक्षा माफियाओं के खिलाफ माननीय योगी आदित्यनाथ जी आपसे मैं अनुरोध करूंगा, करबद्ध प्रार्थना करता हूं कि आप शिक्षा माफियाओं के खिलाफ आप जो है नकेल कसने का काम करिए, इनके खिलाफ विरुद्ध कार्रवाई करिए। आठ तक की मान्यता लेते हैं, इंटर तक स्कूल चलाते हैं और मान्यता किसी और जमीन पे लेते हैं गाटा संख्या पे, और स्कूल इनका कहीं और चल रहा है। पूरे प्रदेश में स्कूल के जो संचालक हैं, इन प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के खिलाफ महाराज जी जागो। अब बहन बेटियों के इंसाफ के लिए मैंने आज अपना खून निकाला है और अपने खून का एक एक कतरा श्रेया तेरे नाम है, इसलिए।